Rajasthan में लोग किस तरह से एक दूसरे के खून के प्यासे हैं, इसका नज़ारा उस समय देखने को मिला जब एक व्यक्ति की ट्रैक्टर चढ़ाकर उसे कुचलकर उसकी हत्या कर दी गई। यह नृशंस हत्या का यह जो वारदात है वो एक कैमरे में कैद हो गई और वह वीडियो को आप देखें तो शायद आप भी आश्चर्य में पड़ जाएंगे कि इस तरह से किसी की नृशंस हत्या की जा सकती है क्या। आप देख सकते हैं वायरल वीडियो में कि किस तरह से ट्रैक्टर रिपीटेडली ट्रैक्टर चालक बार बार नीचे गिरे हुए एक पैंतालीस वर्षीय नरपत सिंह गुर्जर की ट्रैक्टर चढ़ाकर कुचलकर बार बार उसकी कुचलकर हत्या कर देता है। यह मामला भरतपुर जिले के बयाना थाना इलाके के गांव अड्डा का है। बताया जा रहा है कि बहादुर सिंह और अतर सिंह गुर्जर नामक दो परिवारों के बीच जमीन को लेकर विवाद काफ़ी समय से चल रहा था। तीन दिन पहले दोनों परिवारों के बीच, दोनों पक्षों के बीच झगड़ा हुआ था, कहासुनी हुई थी और बयाना थाने में दोनों ही पक्षों के बीच, दोनों ही पक्षों की तरफ से शिकायत दर्ज हुई थी। लेकिन पुलिस ने पुलिस ने सिर्फ बाईस लोगों को पाबंद कर दिया था, आगे कोई कार्रवाई में प्रोग्रेस नहीं कर पाई थी। लिहाजा आलम यह हुआ कि आज दोनों ही पक्ष के लोग आमने सामने हो गए। बताया जा रहा है कि जब आमने सामने हो गए तो एक व्यक्ति दूसरे पक्ष का एक व्यक्ति ट्रैक्टर लेकर आया और एक पक्ष के व्यक्तियों पर ट्रैक्टर चढ़ा दिया, जिसके चंगुल में पैंतालीस वर्षीय नरपत सिंह गुर्जर उसके चंगुल में आ गया और उसकी बार बार देख सकते हैं वीडियो में कि किस तरह से वह व्यक्ति ट्रैक्टर चालक ट्रैक्टर से बार बार कुचल रहा है उस नरपत सिंह को और उसकी जब तक कुचलता है जब तक उसकी हत्या नहीं हो जाती है। पुलिस में मामला दर्ज होता है, पुलिस मौके पर पहुंचती है, उसमें कई लोग घायल, बताया जा रहा है आधा दर्जन लोग घायल हुए हैं, महिलाएं भी घायल हैं, बच्चे भी घायल हैं। उनको बयाना के अस्पताल में भर्ती कराया गया है, उनका इलाज चल रहा है। पुलिस मौके पर पहुंची है, कई लोगों को डिटेन भी किया गया है, कुछ लोग फरार भी हैं जिनकी तलाश की जा रही है। फिलहाल पुलिस मामले को दर्ज करके पूरे मामले की जांच में जुटी हुई है। लेकिन जिस तरह से नृशंस हत्या की जाती है, यह वीडियो चौंकाने वाला है, जो आपको परेशान कर सकता है कि इस तरह से भी हत्या की जा सकती है। एक व्यक्ति जो सरेआम आज सुबह की घटना है और जब वो खेत पे जाता है अपना विरोध करता है, जुताई को लेकर विरोध हो रहा था और फिर कुचलकर उसकी हत्या कर दी जाती है। इस पर जब इतनी बड़ी हत्या हो जाती है, इतनी बड़ी घटना हो जाती है, तो फिर बीजेपी भी आखिर पीछे क्यों रहे। बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं शहजाद पूनावाला, उनका भी बयान सामने आया है। उनका कहना है कि rajasthan में किस तरह से जंगल राज है, इसकी वानगी इस तस्वीर से देखने को मिल सकती है कि किस तरह से एक ट्रैक्टर द्वारा एक व्यक्ति को कुचलकर उसकी हत्या कर दी जाती है। प्रियंका गांधी बार बार rajasthan आ रही हैं सियासत के लिए, लेकिन प्रियंका गांधी को ये सब कुछ नहीं दिखता है। पूनावाला कहते हैं, उनका बयान आया है कि किस तरह से लोगों की हत्या की जा रही है, लोगों के गले काटे जा रहे हैं, महिलाओं के अत्याचार हो रहे हैं, बेटियों पर अत्याचार हो रहे हैं, लेकिन सत्ता संभालनी है, सत्ता को चलाना है, कांग्रेस का सिर्फ यही फंडा है। तो बीजेपी का भी पूरे कांग्रेस सरकार पे एक तरह से आरोप सामने आया है और सवालिया निशान उठाया प्रियंका गांधी पर। जिस तरह से प्रियंका गांधी आज सवाई माधोपुर आई, सवाई माधोपुर से वो सीकर जा रही हैं, जनसभा को संबोधित वो करने वाली हैं। प्रियंका गांधी कुछ दिन पहले दौसा में भी आई थी। तो बीजेपी का कहीं ना कहीं जो एक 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 हमलावर बयान है वो सामने आया है। लेकिन जो इस पूरे मामले में हमने हमारी बात हुई, जो बयाना के एडिशनल एस पी लगे हुए हैं ओम प्रकाश सिंह, ओम प्रकाश, उनसे जब बात हुई तो उनका कहना है कि सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति, दो लोगों के बीच में झगड़ा हो गया, एक व्यक्ति की ट्रैक्टर से कुचलकर हत्या कर दिया, पुलिस मौके पर पहुंची है, घायलों को अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, शिकायत एफ I R दर्ज की जाएगी, वेट किया जा रहा है, कार, कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी।
आज दिनांक पच्चीस दस तेईस को सुबह करीब साढ़े सात बजे के आसपास सूचना मिली कि ग्राम अड्डा में गुर्जर परिवार के दो पक्षों में झगड़ा हो रहा है। इस सूचना पर मैं एस एच ओ बयाना और एस एच ओ सदर, सी ओ बयाना व रुदावल थाना अधिकारी मौके पर पहुंचे। वहां मौके पर पहुंचने पर पता चला कि दोनों पक्षों में आपस में पुरानी बात को लेकर के, रास्ते की बात को लेकर झगड़ा हुआ है, जिस पर वहां मौके पर एक व्यक्ति नर नरपत सिंह सन ऑफ अतर सिंह की ट्रैक्टर से कुचलने से मौत हो गई और वहाँ टोटल कुल आठ आदमी एक पक्ष के घायल हुए, जिनमें से चार को सरकारी अस्पताल भरतपुर भेजा गया है और दूसरे पक्ष के चार आदमी घायल हैं, जिनमें से दो को सरकारी अस्पताल भिजाया भिजवाया गया है। बाकी एक पक्ष के दो आदमी और दूसरे पक्ष के चार आदमी राउंड अप करके निगरानी में रखे गए हैं। प्रथम दृष्टया देखने से ये मालूम पड़ रहा है कि जो ट्रैक्टर चालक है वो जो मृतक है दामोदर नरपत, उसका भाई दामोदर है और उसी से उसका हुलिया मैच कर रहा है और आसपास के लोग भी यही बता रहे हैं। इसकी तस्दीक की जा रही है, एफ I R दर्ज हो रही है और शीघ्र ही जो भी कार्रवाई होगी वो अविलंब अमल में लाई जाएगी।
निकल के आया प्राइम आप।
रीजन इसमें ये निकल के आया कि इन दोनों का पहले आपस में रास्ते के विवाद को लेकर के, किराया चलाने की बात को लेकर के विवाद हुआ था। उसी विवाद के मद्देनज़र आज सुबह सुबह दोबारा इन दोनों का विवाद आपस में हो गया और ये इनकी फाइटिंग हो गई। फाइटिंग होने के बाद में एक पक्ष तो जो मृतक के सामने वाला पक्ष है वो वहाँ से हट गया पीछे, जबकि दूसरे पक्ष के ही वीडियो में दिखाई दे रहे हैं और ट्रैक्टर चलाते हुए दिख रहे हैं और वो लोग जो वीडियो बना रहा है उसको भी रोकते हुए दिख रहे हैं। तो प्रथम दृष्टया ये प्रतीत होता है जो लड़का दिख रहा है वीडियो चलाता वो दामोदर से मैच कर रहा है, जिसको हमने राउंड अप कर रखा है और उससे पूछताछ जारी है। इसका रिकॉर्ड अभी हम दिखा रहे हैं, जो जो व्यक्ति इसमें संलिप्त है सभी का रिकॉर्ड चेक करवा रहे हैं, जो भी होगा पत्रावली में शामिल किया जाएगा।
सर।
परिजन है वो तो इनकी एफ I R आएगी जब मालूम पड़ेगा, लेकिन प्रथम दृष्टया गांव से मालूम करने पर और इसके हुलिये से, इसकी पैंट के हुलिये से लगभग सौ प्रतिशत के आसपास यही अंदाज़ा है कि यही लड़का है। और उससे पूछताछ की गई, गहनता से पूछताछ की जाएगी और सही कार्रवाई की जाएगी।
उस जो मृतक है नरपत सिंह गुर्जर, उसके भाई हैं विनोद गुर्जर, उनसे जब वार्ता हुई तो उनका कहना है कि तीन दिन पहले झगड़ा हुआ था, शिकायत भी हमने थाने में दर्ज कराई थी, लेकिन पुलिस ने सिर्फ इतना ही किया कि सिर्फ लोगों को पाबंद किया, उससे आगे कोई कार्रवाई नहीं की। और आज जब मैं ट्रैक्टर लेकर जुताई करने जा रहा था तो दूसरे पक्ष के लोगों ने मुझ पर पथराव कर दिया और हमारे घर पर चढ़ाई कर दी, उन्होंने हमला कर दिया और फिर मेरे भाई नरपत सिंह की कुचलकर हत्या कर दी। तो देख सकते हैं कि किस तरह से कानून का उल्लंघन किया जा रहा है, कानून व्यवस्था को तोड़ा जा रहा है, कानून का जरा भी डर नहीं है। बीजेपी भी सवालिया निशान बार बार उठाती रही है कि rajasthan में ये माहौल हो गया है कि जंगल राज है, यहाँ कानून को पालना करने वाला कोई नहीं है, कानून का किसी में भय नहीं है, अपराधियों को शरण दी जाती है, सत्ता को चलाने की कोशिश की जाती है, सत्ता को बचाने की कोशिश की जाती है। अब चूंकि विधानसभा चुनाव का दौर चल रहा है, पच्चीस नवंबर नवंबर को विधानसभा चुनाव होने हैं, तो बीजेपी का हमलावर होना लाजमी है। लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस शासन में बहुत सारी जो घटनाएं सामने आई हैं, चाहे उदयपुर हत्या, कन्हैयालाल हत्याकांड का मामला हो, इसके अलावा एक बच्ची को रेप के बाद जलाकर हत्या कर देने का मामला हो, तमाम तरह की जो घटनाएं सामने आई हैं, महिलाओं की, बच्चियों की हत्या, लोगों की हत्या, लूटपाट, पुलिस सुरक्षा में कैदी की गोली मारकर हत्या कर देना, इस तरह की कई ऐसी घटनाएं rajasthan में इन पाँच वर्षों में सामने आई हैं, जब आम जनता को झकझोर के रख दिया है इन तस्वीरों ने। और ये तस्वीर कोई मामूली तस्वीर नहीं है, जिसमें आप देख सकते हैं कि अपराधियों के हौसले किस तरह से बुलंद हैं कि सरेआम एक व्यक्ति की बार बार कुचलकर ट्रैक्टर से हत्या कर दी जाती है। और आलम ये भी तो देखिए कि गांव में जब ये हत्या की जा रही थी, ट्रैक्टर से बार बार नरपत सिंह को कुचला जा रहा था, तो पूरे गांव के लोग दूर से तमाशबीन थे, तमाशा देख रहे थे कि हो क्या रहा है, और वीडियो अपने मोबाइल से बना रहे थे। उस जो हत्याकांड हुआ है कुचलकर, उस वो जो ग्रामीण है अपने अपने मोबाइल में वीडियो भी बना रहे थे, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं हुई कि वहाँ जा कर के उसको बचा लिया जाता या पुलिस को फ़ोन कर दिया जाता या फिर बीच बचाव करने की कोशिश की जाती है। कहीं ना कहीं ये जो आलम है और जो तस्वीर इस तरह की सामने आती हैं अपराध की, हत्याओं की, ये कहीं ना कहीं आम जनता को विचलित करती हैं और आम जनता के मानस में कानून व्यवस्था टूटने का एक आभास पैदा करती हैं और अपराधियों को कहीं ना कहीं इस चीज़ में एक विश्वास पैदा होता है, एक ढांढस बनता है कि कुछ होने वाला नहीं है, अपराध तो रोज़ाना हो ही रहे हैं, किसी का क्या बाल बांका हुआ है, जेल जाते हैं जमानत हो जाती है। लेकिन कहीं ना कहीं Rajasthan tak भी अपील करता है कि इस तरह की जो नृशंस हत्याएं वो नहीं होनी चाहिए, इस तरह के अपराध नहीं होने चाहिए। आम जनता में सुरक्षा का माहौल होना चाहिए, एक विश्वास होना चाहिए कानून व्यवस्था के प्रति, और जो अपराध या जो बदमाश इस तरह की वारदातों को अंजाम देते हैं उनके खिलाफ पुलिस प्रशासन को तुरंत प्रभाव से कार्रवाई करने की ज़रूरत है और ज़रूरत है कार्रवाई करने की समय से पहले भी, जिससे इस तरह की वारदातों को घटित होने से पहले ही रोक लिया जाए, उन पर काबू पाया जाए, जिससे कि लोगों का जीवन भी बच सके, लोग प्रताड़ित भी ना हो, लोगों की हत्या ना हो और आम जनता में कानून के प्रति एक विश्वास कायम रहे।